हाँ, थैंक यू बाबू। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आपका, अच्छा पहले तो म्यूट कर लें सारे लोग। चलिए, जो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं ना, this is your goods and service tax. अगर हम बात करें GST की, जिन्होंने पढ़ रखा है उनको तो कोई दिक्कत नहीं, पढ़ रखा है इन द सेंस थोड़ा बहुत नॉलेज है, कोई दिक्कत नहीं। प्रॉब्लम उनके साथ है जिन्होंने GST को अभी नहीं देखा। <clears throat> बेसिकली अगर हम बात करें कि ये जो टैक्सेस होते हैं ना, बेसिकली दो तरह के होते हैं। फर्स्ट होता है डायरेक्ट टैक्स, सेकंड होता है indirect tax. First is your direct tax, second is your indirect tax. अच्छा एक बात बताइए, ये GST हमारा डायरेक्ट टैक्स में आएगा या इनडायरेक्ट टैक्स में आएगा? अच्छा इतना मालूम है। इसको हम आईडीटी या इनडायरेक्ट टैक्स कहते हैं। डायरेक्ट टैक्स वो जो किसी को डायरेक्ट हिट करता है, इनडायरेक्ट टैक्स जो पता नहीं चलता। अच्छा, अगर मैं कहूँ कि आप जब कमाने लायक हो जाएंगे तो आप टैक्स देंगे, यही तो होता है ना, जो कमाऊ पूत होता है वही टैक्स हो देता है, जो कमाऊ पूत नहीं होता, जो नहीं कमाता वो टैक्स नहीं देता, यही तो बात सही है ना। जो, जो कमाता है वही तो टैक्स देगा कि कोई और टैक्स देगा? कौन टैक्स देगा? अरे नहीं भाई, कोई नहीं भी कमा रहा है तो भी वो दिन भर में टैक्स दे रहा है। चाय पीते समय टैक्स दे रहा है, खाना खाते समय टैक्स दे रहा है, गाड़ी में टूर्स एंड ट्रेवल्स के समय टैक्स दे रहा है, स्टेशनरी का सामान खरीद रहा है तो टैक्स दे रहा है। जब आप देखते हैं कोई सामान बाय करते हैं तो उस पर लिखा होता है एमआरपी इतना, इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस, उस पर आप टैक्स देते हैं। एवन एक भिखारी भी टैक्स देता है। कौन सा, कौन बंदा टैक्स दे रहा है? एक जो भीख मांग, जो बेगर्स होते हैं वो भी टैक्स देते हैं। आप ऐसा नहीं कह सकते कि वो देश पर बोझ हैं, they are also paying the amount of tax. उतना ही टैक्स देते हैं जितना कि उस प्रोडक्ट पर आप टैक्स देते हैं, जितना हम उस प्रोडक्ट पर टैक्स देते हैं। सर कैसे? मान लीजिए हम ब्रेड खरीदने गए, और ब्रेड पर जो GST है, मान लेते हैं जो टैक्स है वो दो रुपए का है, दो मिनट के लिए मान लेते हैं, वैसे तो ब्रेड एग्जेम्प्ट की कैटेगरी में आएगा, लेकिन इस, इस ब्रेड को कोई अमीर खरीदेगा तो भी उसको दो रुपए का टैक्स देना है, और जो गरीब है वो खरीदेगा तो भी दो रुपए का टैक्स देना है, और अगर कोई बेगर खरीदेगा तो भी उसको दो रुपए का टैक्स देना है। मींस इनडायरेक्ट टैक्स बहुत ही रिग्रेसिव नेचर का टैक्स होता है, रिग्रेसिव नेचर का टैक्स होता है, हर किसी को पे ऑफ करना है, जबकि डायरेक्ट टैक्स केवल उसी को पे करना है, उसी को पे करना है जो एक्चुअल में अर्न कर रहा है। तो डायरेक्ट टैक्स अलग टाइप का टैक्स है, इनडायरेक्ट टैक्स अलग कैटेगरी का टैक्स है। कई लोग कंफ्यूज होते हैं, तो कंफ्यूजन नहीं रखना है। परचेज या सेल करने पर या सर्विसेज प्रोवाइड करने पर, यानी कि प्रोडक्ट्स और सर्विसेज पर जो टैक्स लगता है उसे हम, उसे हम कौन, कौन सा टैक्स देते हैं नाम? जो प्रोडक्ट और सर्विसेज पर टैक्स लगता है उसको कौन सा नाम देते हैं? हाँ जी, कोई कह देता कि सर GST कहते हैं, ना बाबा ना, उसको इनडायरेक्ट टैक्स कहते हैं। और जो पर्सन, जो पर्सन कमाता है, यानी किसी पर्सन पर अगर टैक्स लगता है, किसके ऊपर टैक्स लगता है? किसी पर्सन के ऊपर टैक्स लगता है, उसको हम डायरेक्ट टैक्स कहते हैं। यानी प्रोडक्ट और सर्विसेज पर दिए जाने वाला tax is known as indirect tax, while if any person is paying the amount of tax on out from his own pocket, उसको हम कहते हैं डायरेक्ट टैक्स। ये डायरेक्ट हिट करता है। और ये होता है रिग्रेसिव नेचर का और ये होता है प्रोग्रेसिव नेचर का। जिसकी जितनी ज्यादा इनकम उसको उतना ज्यादा टैक्स देना पड़ेगा। यानी लोअर कैटेगरी की इनकम कमाने वाले को प्रोग्रेसिव में कम टैक्स देना है और हायर कैटेगरी की इनकम अर्न करने वाले को ज्यादा टैक्स देना है। रिग्रेसिव का मतलब हुआ कम कमाओ, ज्यादा कमाओ, ना कमाओ, ओ ओ आपको टैक्स उतना ही देना पड़ेगा। दोनों में फर्क समझ में आया? अगर हम बात करें टाइप्स की तो इसमें कवर होता है Income Tax, और इसके पहले कवर होता था इसमें वेल्थ टैक्स और गिफ्ट टैक्स, ये डायरेक्ट टैक्स की कैटेगरी में आते थे। लेकिन अब वेल्थ टैक्स और गिफ्ट टैक्स के एक्ट को अलग से एबॉलिश कर दिया गया है। क्या कर दिया गया? खत्म कर दिया गया है। तो बेचारा बचा कौन अकेला? Income Tax. जबकि इनडायरेक्ट टैक्स की कैटेगरी की अगर हम बात करें तो इनडायरेक्ट टैक्स की कैटेगरी में आपका आता है GST, goods and services tax, goods and services tax. तो goods and services tax as well as your customs act, <clears throat> ये दो नोट कर लें इसको तो हम आगे बढ़े।
हो गया होगा, ओके। तो हमारे दो तरह के नेचर होते हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेस। दो तरह के टैक्सेस होते हैं, direct and indirect. Okay, indirect tax, चूंकि आज हम लोग वही स्टार्ट कर रहे हैं, कहता है if the tax payer is just a conduit and every stage of tax incidence is passed on till it finally reach to the consumer. Sir इसका क्या मतलब हुआ? अगर मैं इसको नॉर्मल कैटेगरी में बताऊं तो यहां पर इनडायरेक्ट टैक्स के लिए मैं एक पॉइंट लिख सकता हूं कि tax burden can be shifted from one person to another, जबकि डायरेक्ट टैक्स के केस में it is to be imposed and collected या it is to be collected from the same person on whom it is imposed. जिसके ऊपर ये इंपोज किया जाएगा डायरेक्ट टैक्स, उसी से कलेक्ट करना है। इसका मतलब अगर डायरेक्ट टैक्स मेरे ऊपर आया, मुझे अपनी जेब से देना है, मैं अपना टैक्स बर्डन दूसरे पर शिफ्ट नहीं कर सकता। जबकि इनडायरेक्ट टैक्स के केस में ऐसा नहीं होता। टैक्स बर्डन एक पर्सन से दूसरे, दूसरे से तीसरे, थर्ड से फोर्थ, फोर्थ से फिफ्थ, तब तक ये साइकिल चलती रहती है जब तक कि वो प्रोडक्ट और सर्विसेज कोई एक्चुअल में कंज्यूम ना कर ले। इट मीन्स सर थोड़ा एग्जाम्पल देकर बताइए, ये मिस्टर ए है, ये मिस्टर बी है, ये है सी और ये है डी। ये जो मिस्टर ए है ये है मैन्युफैक्चरर, जो मिस्टर बी है वो है होलसेलर, और जो मिस्टर सी है वो है रिटेलर, और लास्ट है आपका कंज्यूमर। आप मिस्टर डी हैं, आप पेन खरीदते हैं, चलो पेन का मैन्युफैक्चरर जो है उसने पेन पर कॉस्ट लगाई टेन रुपीस की और उस पे प्रॉफिट ऐड किया, मान लेते हैं दो रुपए का। टोटल कितना आ गया? टोटल वैल्यू कितनी आ गई, जिसको हम लोग कहते हैं टैक्सेबल वैल्यू। कौन सी वैल्यू? टैक्सेबल वैल्यू। अब इस टैक्सेबल वैल्यू में ऐड किया गया GST, मान लेते हैं तीन रुपए, दो मिनट के लिए मान लिया तीन रुपए।
इसको हम कहते हैं इनवॉइस वैल्यू। ये छोटे-छोटे टर्मिनोलॉजी हैं और धीरे-धीरे प्रैक्टिस करते रहेंगे, बार-बार सुनते रहेंगे तो ये चीज़ें दिमाग में सेट भी हो जाएंगी और समझ में आ जाएगा हम क्यों बात कर रहे हैं। टैक्सेबल वैल्यू मतलब ऐसी वैल्यू जिस पर टैक्स लगना है, that is why it is known as taxable value, tax के लायक अमाउंट। और टैक्स जब लग गया तो हम सामने वाले से इतना पैसा वसूलेंगे। इसका मतलब, इसका मतलब होलसेलर जब सामान खरीदेगा ना, किससे खरीदेगा होलसेलर सामान? सर मैन्युफैक्चरर से खरीदेगा। अच्छा, तो जब होलसेलर मैन्युफैक्चरर से खरीदेगा तो उसके लिए जानते हो कितने में खरीदेगा, कितने में बाई करेगा, कितने में बाई करेगा? 15 में। हाँ या ना? पक्की बात है ना? अरे बोलो। अच्छा, 15 में बाय किया। अच्छा, इसने क्या किया, इसने अपना प्रॉफिट 3 रुपए ऐड किया और टोटल हो गया 18। फिर इसने भी GST अपना ऐड कर लिया, टोटल वैल्यू हो गई 20। अब बताओ, एक चीज बताओ, जब होलसेलर ने 15 रुपीस में बाई किया तो क्या उस 15 रुपीस में उसने सामने वाले को जो पेमेंट दिया है, क्या उसमें टैक्स का भी अमाउंट शामिल था क्या? बाकी लोग बोलो भाई, यस या नो। भाई मैंने कहा कि इनवॉइस वैल्यू में 15 रुपीस में शामिल है 12 rupees taxable value as well as the amount of tax. It means 15 rupees तब आई जब उसमें GST शामिल कर लिया गया। अगर होलसेलर 15 रुपीस दे देता है मैन्युफैक्चरर को, इट मींस अब टैक्स का बर्डन किसके पास चला गया? टैक्स एक्चुअल में कि, किसने अपनी जेब से निकाला? सर वो होलसेलर था जिसने 3 रुपए का टैक्स दे दिया, हाँ या ना? लेकिन गवर्नमेंट को किसने दिया ये टैक्स? ये टैक्स गवर्नमेंट को दिया है मिस्टर ए ने। कितना? 3 रुपए। क्लियर है? <clears throat> अच्छा, अब आते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि 15 रुपए में वो 3 रुपए शामिल है टैक्स का। जब 15 रुपए मिस्टर ए को मिलेगा, वो 12 रुपए अपनी जेब में रखेगा और 3 रुपए गवर्नमेंट को देगा, because this portion was not belongs to him, this was the amount of tax which he collected from mister B on behalf of the government. He was just playing a role of as a collecting agency. वो एक एजेंसी की तरह काम कर रहा है गवर्नमेंट के बिहाफ पर कि भैया हम आपसे टैक्स ले लेंगे और गवर्नमेंट को दे देंगे। तो वो मिस्टर ए ने वही काम किया, मिस्टर बी से टैक्स वसूला और गवर्नमेंट के अकाउंट में जमा कर दिया। ओके, अब मिस्टर बी ने 2 रुपए अपना टैक्स का ऐड किया, टोटल मिलाकर हो गई उसकी इनवॉइस वैल्यू 20। और इसने ये सामान जानते हो किसको बेचा? रिटेलर को। सच सच बताना, बिल्कुल ठीक समझ करके बताना कि क्या इस 20 रुपए में ये 2 रुपए का GST शामिल है क्या? क्या रिटेलर ने, क्या रिटेलर ने होलसेलर को टैक्स का 2 रुपया दिया है क्या?
अरे बोलो ना, गलत जवाब। टोटल मिलाकर उसने फाइव रुपीज दिए रिटेलर ने। अब सामान खरीदा उसने ट्वेल्व इसका भी दिया और तीन रुपए टैक्स का भी इधर का दिया और दो रुपए ये भी दिया। ट्वेंटी रुपीज में ये फिफ्टीन भी शामिल है, ट्वेंटी रुपीज में ये थ्री प्लस टू भी शामिल है। इसका मतलब उस ट्वेंटी रुपीज में जो होलसेलर ने टैक्स दिया था मैन्युफैक्चरर को थ्री रुपीज ये वाला, वो भी इस बीस रुपए में शामिल है और ये दो रुपए भी इसी में इंक्लूड है। In totality now the retailer is paying the amount of all previous taxes to mister B. Yes और नो? <clears throat> राजीव बोलिए, समझ में आया आपको? पिछले सारे टैक्सेस का पेमेंट किया है मिस्टर सी ने, ए का भी टैक्स दिया जो बी ने ए को दिया था और बी वाला भी टैक्स बी को दिया, यानी कि ए को जो टैक्स गया था तीन रुपए और जो बी को टैक्स गया दो रुपए, वो सारा टैक्स अब सी के मत्थे चढ़ गया। ना ए ने अपनी जेब से कुछ भी GST का पेमेंट किया है, माइंडेड, ना तो ए ने अपनी जेब से GST का एक रुपए भी पेमेंट किया, ना बी ने एक रुपए भी GST का अपनी ओर से गवर्नमेंट को दिया, क्योंकि सी ने सारा का सारा टैक्स बी को दे दिया। हाँ या ना? अच्छा जी, अब इसके बाद आते हैं, इसने क्या किया, इसने भी फाइव रुपीज ऐड किया, ट्वेंटी फाइव, और फाइव रुपीज का ये भी टैक्स ऐड करके रिटेलर को बेच दे रहा है। बताओ रिटेलर से मिस्टर सी, अ, अ, कंज्यूमर को बेच दे रहा है। कंज्यूमर जो है रिटेलर को कितना रुपया वापस करेगा, कितना रुपया पेमेंट करेगा उस प्रोडक्ट को लेने के चक्कर में? थर्टी रुपीज। क्या उस थर्टी रुपीज में ये, ये, ये तीन रुपए शामिल है क्या? क्या इस तीस रुपए में वो तीन रुपए शामिल है क्या? क्या ये दो रुपए भी शामिल है क्या? क्या ये पांच? हाँ सर, ये तो इंक्लूड हो गया। It means now mister D is the ultimate, now mister D is the ultimate tax bearer. इसके बाद मिस्टर डी इस पेन को घर में यूज कर लेगा, कॉपी पे लिखेगा, पे, कॉपी पे लिखेगा, पेपर पे लिखेगा। अब इसको वो सेल नहीं कर सकता, वो उसको कंज्यूम कर रहा है, अब वो टैक्स किसी से वसूल नहीं सकता। इसीलिए कहा जाता है कि tax burden can be shifted from one person to another until और unless it is ultimately consumed by a consumer. Yes और नो? समझ में आया ना? चलिए बहुत बढ़िया, <clears throat> ये हमने आपको बता दिया।
इसको हम लोग कंजम्पशन टैक्स के नाम से भी जानते हैं, रिग्रेसिव टैक्स होता है। आते हैं जरा इनडायरेक्ट टैक्स के फीचर्स की बात करते हैं, कुछ स्पेशल कैटेगरीज हैं, कुछ स्पेशल फीचर्स हैं, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। पहला, it's an important source of revenue. सोचो गवर्नमेंट कितना टैक्स कलेक्ट कर लेती है, सोचो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कितना टैक्स। कोई भी ऐसी चीज नहीं है, आप सुबह से उठते हो, जो कुछ भी आप कंज्यूम करते हो गवर्नमेंट उस पर आपसे टैक्स ले रही है। इस समय आप मोबाइल देख रहे हो, लैपटॉप पे हो, आपने लैपटॉप का टैक्स दिया है, मोबाइल का टैक्स दिया है, जो कपड़े आपने पहने हुए हैं उस पर टैक्स दिया है, जिस कुर्सी टेबल पर आपने बैठे हैं उस पर टैक्स दिया है, चाय पी रहे कप है, जो कुछ भी आपको आसपास दिख रहा है, even a single thing, in each and every item you have already made the payment of taxes and already paid the amount of lakhs of rupees in the account of the tax. आप Accounts, जो गवर्नमेंट का अकाउंट होता है टैक्स का, ट्रेजरर अकाउंट, उसमें आज तक आपने, आपने, मैं आपकी बात कर रहा हूं एज अ स्टूडेंट, आपने लाखों रुपए उस अकाउंट में जमा कर दिए हैं। तो ये बहुत ही बड़ा रेवेन्यू का सोर्स है गवर्नमेंट का, टैक्स का। दो सोर्स होते हैं, एक डायरेक्ट और एक इनडायरेक्ट। पहला मैंने बताया direct, that is your income tax, जो कमाता है उतना टैक्स देता है, नहीं कमाता नहीं देता, कम कमाता है कम देता है। लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स रिग्रेसिव नेचर का होता है, सबको एक बराबर का टैक्स देना है। अगर आपने सेम प्रोडक्ट कंज्यूम किया है तो, चाहे वो अमीर हो चाहे वो गरीब हो, it's a important source of revenue. अब आते हैं इनडायरेक्ट टैक्स, चाहे वो प्रोडक्ट्स हो चाहे वो सर्विसेज हो, दोनों पर चार्ज होता है। चाहे वो प्रोडक्ट हो चाहे वो सर्विसेज हो, दोनों पर चार्ज होता है। अगर हम प्री GST रेजिम की बात करें, अगर हम GST आने के पहले के रेजिम की बात करें, तो अगर कोई आज से, आज से, अ, लगभग, अ, 25 इयर्स बैक की अगर बात करूं, 95, 95 के आसपास की अगर मैं बात करूं, 94 में आया था GST, अ, सॉरी सर्विस टैक्स। तो जब आया था फर्स्ट टाइम, तो उस समय, अ, अगर किसी को बोल दिया जाता कोचिंग पढ़ाते हो तुम्हारे ऊपर टैक्स लगेगा, इन, अ, सेल टैक्स लगेगा, सेल्स टैक्स लगेगा, तो लोग हंसता, अरे पागल हो गया है, पागल हो गया है, बताओ कोचिंग पढ़ाने पर भी टैक्स लगता है क्या, CA हो, कंसल्टेंसी देते हो, तुम्हारे ऊपर ना सर्विस टैक्स लगेगा। अरे उस समय हंसता, मतलब अजीब बात लगती थी, बहुत ही एक, एक, एक डिफरेंट टाइप का सिस्टम हो जाता, भाई सर्विसेज पर कैसे टैक्स लग सकता है, सर्विसेज पर भला कौन टैक्स लगाता है और कैसे लग सकता है, सर्विसेज तो इनविजिबल आइटम होते हैं, उन पर कैसे टैक्स लगेगा। And how to valuate the value of the services. आप किसी डॉक्टर ने किसी मरीज को देखा, उससे दस हजार लिया, उसी टाइप की दूसरी बीमार दूसरे मरीज को देखा, सेम टाइप की प्रॉब्लम को डायग्नोज किया, उससे एक हजार रुपए लिया, तीसरे से कुछ लिया ही नहीं। Now how to valuate the value of the services.
Now uh, it it was seems it it was uh, means it seems that it is impossible to impose the taxes on the service taxes. लेकिन गवर्नमेंट को अच्छा अच्छी तरह मालूम था that we are a progressive country, हम लोग प्रोग्रेस कर रहे हैं, डेवलपिंग कंट्री है, आगे बढ़ रहे हैं और आने वाले समय में एक समय ऐसा आ जाएगा जब हम लोग डेवलप्ड कंट्री की कैटेगरी में खड़े होंगे। और जो पॉलिसी मेकर होते हैं वो आगे का देख करके ही अपनी पॉलिसी बनाते हैं नेशन के हिसाब से। तो वहां पर पहले से ही मालूम था कि हम लोग आगे बढ़ेंगे, आगे काम करेंगे। तो जितनी भी डेवलप्ड कंट्री है वहां पर वहां पर GST आ चुका था। मैंने क्या बोला, वहां पर GST आ चुका था या GST लाया जा रहा था। गवर्नमेंट को, इंडियन गवर्नमेंट को भी सोचना था GST, और जाहिर सी बात है गवर्नमेंट ने एक्सपेरिमेंटल बेसिस पर फर्स्ट टाइम एक्सपेरिमेंटल बेसिस पर मनमोहन सिंह के जमाने में फर्स्ट टाइम एक्सपेरिमेंटल बेसिस पर जब वो फाइनेंस मिनिस्ट्री थे, उन्होंने तीन सर्विसेज को लॉन्च किया था टैक्स लगाने के लिए। एक्सपेरिमेंटल बेसिस पर कोई Law नहीं बनाया था, फाइनेंस एक्ट के हिसाब से चलता था। फाइनेंस एक्ट के हिसाब से जो साल भर में आता है, कोई अलग से कोई एक्ट नहीं बना। उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, इंश्योरेंस वगैरह उसमें लाए और लॉन्च कर दिया। अच्छा, लोगों को आदत नहीं थी, लेकिन वो धीरे धीरे गवर्नमेंट को बहुत फ़ायदा दिखा, क्योंकि गवर्नमेंट ने ऐसी, जैसे टेलीकम्युनिकेशन हुआ, टेलीफोन पर बात करते तो उस समय मोबाइल का ज़माना नहीं था, लोग टेलीफोन पर, उस पर चार्ज किया गया और इंश्योरेंस की सर्विसेज पर चार्ज किया गया। तो गवर्नमेंट को बिना कुछ एफर्ट्स किए टैक्सेस आने लगे, इनडायरेक्ट टैक्सेस के। इनडायरेक्ट टैक्स के नाम से गवर्नमेंट को सर्विस टैक्स पर टैक्स मिलने लगा फर्स्ट टाइम, और गवर्नमेंट खुशी के मारे फूल करके कुप्पा हो गई, क्योंकि उसको तीन सर्विसेज पर अच्छी खासी सक्सेस मिल गई थी। गवर्नमेंट ने थोड़ा और कदम बढ़ाया, तीन चार सर्विसेज और इंक्लूड की उसी फाइनेंस एक्ट में। अच्छा, फिर आगे बढ़े, फिर दो चार सर्विसेज ऐड की, करते करते 116 120 सर्विसेज तक आ गई, लगभग सारी सर्विसेज धीरे धीरे कवर होने लगी। अब गवर्नमेंट को समझ में आ गया कि भाई हमको अब सर्विस टैक्स का एक अच्छा रेवेन्यू मिल रहा है, क्यों न जितनी भी सर्विसेज हैं, हजारों सर्विसेज हैं, एक साथ उसको कवर किया जाए। उसके बाद गवर्नमेंट ने कहा ठीक है हम एक काम करते हैं। उसके बाद वैट आया, कौन सा आया? वैट आया। किसको खत्म करके, जब हम लोग के साथ पहले चलता था सेल्स टैक्स चलता था, इसको कई जगहों पर ट्रेड टैक्स भी कहा जाता था, इसको सेल्स टैक्स भी कहा जाता था, कॉमर्शियल टैक्स भी कहा जाता था, टर्नओवर टैक्स भी कई स्टेट्स में कहा जाता था, और ये स्टेट वाइज होता था। किस तरह होता था ये? स्टेट वाइज होता था। और इसी तरह हमारा सर्विस टैक्स लॉन्च किया गया। अब दो दो टैक्स चल रहे थे, सर्विस टैक्स सर्विसेज पर चलता था, सेल्स टैक्स पर सेल्स पर चलता था। चलिए गवर्नमेंट ने एक काम किया, सेल्स टैक्स की जो एक प्रॉब्लम थी सबसे बड़ी, उसको वैट में ला करके दूर की, जिसको हम लोग कहते हैं वैल्यू एडेड टैक्स, जिसको हम लोग कहते हैं वैल्यू एडेड टैक्स। क्योंकि यहाँ पर एक बहुत बड़ी समस्या ये थी, दो बहुत बड़े ड्रॉबैक्स होते थे सेल्स टैक्स के, दो बहुत बड़े ड्रॉबैक्स होते थे सेल्स टैक्स के। मल्टी पॉइंट टैक्स लगता था और मल्टी पॉइंट टैक्स लगता था मल्टी पॉइंट इनवॉइस वैल्यू पर। तो होता क्या था कि एक ही अमाउंट दस बार टैक्स की तरह पे किया जाता था। अब मैं उतना डिटेल में नहीं जाने वाला, कहीं आप कहेंगे तो हम एक एग्जाम्पल देकर बता देंगे, अदरवाइज हमें नहीं लगता वहां जा बता दें क्या।
या छोड़ दें, छोड़ दें। अच्छा, तो स्टेट वाइड टैक्स लगता था वैट, जिसको हम कहते थे वैल्यू एडेड टैक्स, उसको लॉन्च किया गया। इस सेल्स टैक्स को हटाया गया, कॉमर्शियल टैक्स को हटाया गया, टर्नओवर टैक्स को हटाया गया, इनको हटा करके अब एक ही लाया गया वैट। और ये वैट भी बदकिस्मती से स्टेट वैट ही आया था। लेकिन एक फायदा ये हो गया था कि सारे स्टेट्स के लिए कानून एक बना, लेकिन कानून एक बना लेकिन हर एक स्टेट के हिसाब से कुछ ना कुछ उसमें प्लस और माइनस किए गए, उनको फ्रीडम दी गई थी। ये एक बहुत बड़ा फायदा मिला स्टेट वैट आने से, जबकि पर्पस ये था कि कॉमन वैट आ जाए, एक कंप्लीट इंडिया में एक ही वैट का सिस्टम हो। वो हो नहीं पाया क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट की रेवेन्यू इनकम का एक अच्छा खासा सोर्स सेंट्रल गवर्नमेंट अपने हाथ में रखती। जो सर्विस टैक्स था वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में था और वैट जो था वो स्टेट वैट के नाम से आया, जितने स्टेट उतने स्टेट वैट बने। चलिए, गवर्नमेंट ने कुछ तो किया, जो हमारे कॉमर्शियल टैक्सेस था उनको एक यूनिफॉर्म बेसिस पर इंडिया में ला दिया, और जो कमियां थी कॉमर्शियल टैक्स की, सेल्स टैक्स की, ट्रेड टैक्स की, टर्नओवर टैक्स की, उन कमियों को दूर कर दिया गया। यानी अगर पहले होता क्या था, अगर कोई प्रैक्टिशनर था वो अगर Delhi में प्रैक्टिस करता था, he was not capable to do the practice in UP और in other state. Even after the imposition of the state VAT, it was still not possible because there were so many differences in the state VAT. ठीक है, लेकिन एक आया वैल्यू एडेड टैक्स, और एक बहुत बड़ी बात क्या हुई वैट आने से, जो स्टेट पे हमारा जो जो इस, इस, जो हम लोग ये सेल्स टैक्स चार्ज करते थे उसमें दो बहुत बड़े ड्रॉबैक्स थे। एटलीस्ट इस स्टेट वैट के आने से वो ड्रॉबैक्स दूर हो गए। अब जो हमारा टैक्स लगने लगा था वो मल्टी पॉइंट टैक्स लगने लगा था, पहले भी मल्टी पॉइंट टैक्स लगता था। सर ये क्या मतलब है बताएंगे। लेकिन एक फायदा ये हुआ कि अब केवल वैल्यू एडेड फिगर पर टैक्स लगने लगा, ना कि उस कंप्लीट वैल्यू पर टैक्स लगने लगा। अब केवल वैल्यू एडेड फिगर पर टैक्स लगने लगा और टैक्स के ऊपर टैक्स नहीं लगता। कौन सा टैक्स नहीं लगता? टैक्स के ऊपर टैक्स नहीं लग रहा। ये फायदा हुआ। दो फायदे हुए, एक तो मल्टी पॉइंट टैक्स लगा लेकिन वैल्यू एडेड हो गया, फर्स्ट बेनिफिट। दूसरा कि टैक्स के ऊपर टैक्स लगना बंद हुआ। सर ऐसे कैसे पता चलेगा? थोड़ी देर में मैं एग्जांपल देता हूं, उसके लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो अब ये स्टेट गवर्नमेंट, ये सेंट्रल गवर्नमेंट, फिर समय बीता, जब ये वैट आया था ना, बहुत ज़्यादा इसका भी प्रोटेस्ट हुआ था, लोग पैदल मार्च, मशाल मार्च ले करके निकल जाते थे, दिन में भी मशाल मार्च चलाते थे, और हर जगह ये हो गया बिजनेसमैन के ऊपर बदमाशी होगी, ब्यूरोक्रेसी अपना डिफरेंट तरीके से एटीट्यूड दिखाएगी, लोगों को जेल में डाला जाएगा, फालतू का इन्वेस्टिगेशन होगा, ये सब डराया गया।
लेकिन फिलहाल अल्टीमेटली ये आया और उसके बाद सब खुश। लेकिन फिर जब GST आया, अब GST ने क्या कहा, भाई हम दोनों को ख़त्म करके सर्विस और गुड्स के लिए अलग-अलग टैक्स ना बनाकर GST लाएंगे। खूब मारामारी हुई, माथा पच्ची हुई, लेकिन अल्टीमेटली सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर भी थोड़ा झुकना पड़ा, उसको स्टेट GST बनाना पड़ा। जैसे स्टेट वैट था वो स्टेट GST ही बना और एक सीजीएसटी भी बना, सुना होगा आपने। और एक और बना सीजीएसटी के अलावा, वो है आईजीएसटी। जो पहले सीएसटी था, सेंट्रल सेल्स टैक्स, उसकी जगह आईजीएसटी आ गया। सर इतने एक्ट बन गए, हाँ फिर से बन गए, लेकिन हाँ इसका फायदा अभी मैं आपको बताऊंगा क्या हुआ। एटलीस्ट अब सर्विस टैक्स अलग से खत्म हो गया, एटलीस्ट अब स्टेट वैट्स अलग-अलग, जो अलग-अलग स्टेट के लॉस थे वैल्यू एडेड पर, वो खत्म हो गए। अब सारे स्टेट्स के लिए कॉमन Law बना हुआ है। कॉमन Law मतलब जो सेक्शन 4 यूपी का बताएगा वही सेक्शन 4 Delhi GST का बताएगा, वही सेक्शन 4 महाराष्ट्र GST का बताएगा। यानी section 4 is common in all the state. हाँ, उन्होंने अपने हिसाब से कहीं ना कहीं जहां उनको सूट करता है थोड़े बहुत चेंजेस किए हैं, otherwise law is same in all the state. Got it और नॉट? समझ में आई मेरी बात या नहीं? आ, आकांक्षा बोलिए बाबू। अनामिका समझ में आ रहा है बाबू? अहमद, विजेंद्र, कोई दिक्कत? राजीव नहीं है, चलते हैं। हाँ बोलिए बाबू विजेंद्र, बोलिए, कुछ पूछना है? अब मैं आपके सामने वो एग्जाम्पल रखने ले जा रहा हूं जो ये बताएगा आखिर स्टेट वैट में, स्टेट टैक्स में क्या प्रॉब्लम थी, कॉमर्शियल टैक्स और टर्नओवर टैक्स में क्या प्रॉब्लम थी जिसके कारण वैट आया, और वैट के बाद क्यों GST लाया गया। चूंकि मैंने वैट के बाद GST क्यों लाया गया उसका एग्जाम्पल दे दिया, लेकिन एग्जाम्पल दोनों का देना बनता है। आज भी हम लोग वैट सिस्टम को ही यूज कर रहे हैं, even we are following GST system, but in our GST system is followed by the VAT system. जो पहले वैट सिस्टम था still it is followed by the GST system. VAT system is a good one क्योंकि ये दो प्रॉब्लम्स को दूर करता है जो पहले थी। कौन सी दो प्रॉब्लम? पहला, मल्टी पॉइंट टैक्स तो लगता ही है पहले की तरह, लेकिन केवल वैल्यू एडेड फिगर पर टैक्स लगता है वैट में और GST में, और साथ ही साथ टैक्स के ऊपर टैक्स नहीं लगता। जरा देखते हैं प्रॉब्लम क्या है।
मान लेते हैं ये मिस्टर ए है, बी है, सी है और डी है। ये मैन्युफैक्चरर है, ये होलसेलर है, ये रिटेलर है और ये कंज्यूमर है। अच्छा सर, <clears throat> ढंग से देखेंगे, ये कॉस्ट है टेन प्लस प्रॉफिट इसने चार्ज किया थ्री, टोटल हो गया थर्टीन। चलिए थ्री नहीं लेते हैं, ये हो गया टैक्सेबल वैल्यू। अच्छा, ट्रेड टैक्स मान लेते हैं जो पुराने ज़माने में चलता था। इससे ये फ़ायदा होगा आपको, ये समझ में आएगा कि क्या पॉजिटिविटी और क्या निगेटिविटी थी पहले। टेन परसेंट ले लेते हैं, ले लेना ट्रेड टैक्स को दस परसेंट ले लें, कोई दिक्कत है क्या किसी को? ये आ गया आपकी इनवॉइस वैल्यू। अब इस ट्वेंटी टू रुपीज़ में सामने वाले ने बाय किया सामान, इसने इसमें अपना आठ रुपये प्रॉफिट जोड़ा और थर्टी में सेल करना है इसको। गवर्नमेंट ट्रेड टैक्स कितना लेगी मालूम है? कितना? कितना? टेन परसेंट। कितना हो गया? थर्टी थ्री। इसने कितने में बाई किया मालूम है सर? थर्टी थ्री में। इसने सेवन रुपीज़ प्रॉफिट ऐड किया, इसके पास हो गया फोर्टी का, इसने टेन परसेंट टैक्स ऐड किया, कितना हो गया? फोर्टी फोर। इसने कितने में बाई किया होगा? इस एग्जाम्पल में किसी को कोई दिक्कत है तो बोलें भाई। अब बहुत बड़ी प्रॉब्लम आने वाली है सर, कौन सी प्रॉब्लम आएगी? इसको मैं करता हूं साइड में। अच्छा, अच्छा एक बात बताओ, जब इसने ट्वेंटी टू दिया था, इसने ट्वेंटी प्लस टू दोनों दिया था ना पैसे, ये ट्वेंटी प्लस टू मिला करके ही तो पेमेंट किया था ना ट्वेंटी टू का, हाँ या ना? अच्छा, इस ट्वेंटी टू में दो रुपए क्या है मालूम है?
क्या है? अच्छा, ये मालूम है कि ये टैक्स है, चलिए सर इसको हमने सर्किल बना दिया। ये जो तीस रुपए टैक्स लगा है ना, सच सच बताना, जब पहले बीस रुपए पर टैक्स लगा था then we were able to say that इस पर एक रुपए सत्तर पैसे का टैक्स लगा है और इस पर तीस पैसे का टैक्स लगा है। इन दोनों को ऐड कर दिया तो कितना टैक्स आ गया? दो रुपए। हाँ या ना? नहीं समझ में आई बात, नहीं समझ में आई ना? इस पर टैक्स कितना बनेगा सर? एक रुपए सत्तर पैसा दस परसेंट। इस पर टैक्स कितना बनेगा? तीस पैसा दस परसेंट। दोनों जोड़ करके यही तो आएगा। अच्छा जी, जब हम बात करेंगे इस तीन रुपए के टैक्स की तो सच सच बताना कि इस बीस रुपए का दो रुपए का टैक्स, दो रुपए का बीस पैसे का टैक्स, हाँ या ना? टेन टेन परसेंट, और आठ रुपए का अस्सी पैसे का टैक्स, यही तो बना। इन तीनों को ऐड कर लो, इतना आएगा या नहीं आएगा? टेन टेन परसेंट आ गया। इस थर्टी थ्री की अगर मैं बात करूं तो इसमें बीस रुपए पर दो रुपए, अरे हाँ या ना, दो रुपए पर ट्वेंटी पैसा पुराना वाला, आठ रुपए पर अस्सी पैसा, ओके, तीन रुपए पर तीस पैसा और सात रुपए पर सत्तर पैसा। सबको ऐड करो कितना आ रहा है, जरा सच सच बताना, कसम है तुम लोग को। आ तो गया, उड़ी बाबा। अब जरा इसको थोड़ा एनालाइज करो तो हमें ये समझ में आया कि जो हमने ये दो रुपए का टैक्स दिया था ना, दिया था ना, दिया था ना, वो हमें उस दो रुपए पर टैक्स देना पड़ा। दो रुपए का दस परसेंट लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ है? सच सच बताना। वो दोबारा भी लग गया, अरे मिस्टर सी के यहां भी लग गया भाई। बी ने भी उस दो रुपए पर टैक्स दिया, सी ने भी टैक्स के ऊपर टैक्स, टैक्स के ऊपर टैक्स, टैक्स के ऊपर सुपर टैक्स, सुपर टैक्स के ऊपर सुपर नोवा टैक्स, भगवान जाने कितने टैक्स। अरे कौन सा सिस्टम बना रखे हो ये, कौन सा? आप हमसे टैक्स वसूलिए, टैक्स के ऊपर टैक्स क्यों वसूल रहे? पहली प्रॉब्लम, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। दूसरा कि जो आपने तीन रुपए टैक्स वसूला है ना यहाँ पे, ये नीचे ये वाला, यहां तो दो रुपए आपने वसूला था, यहां पर दो रुपए प्लस एक रुपए और लिया। बोलो ना, आखिर ये तीन रुपए कैसे आया था? उसमें दो रुपए फिर से जोड़ा गया ना, उस पर बीस पैसा फिर आया ना, फिर अस्सी पैसा आया ना, यानी इस तीन रुपए में ये वाला दो रुपया दोबारा आ गया, दो बार गया दो दो रुपए।
दिख रहा है कि नहीं? और तो और तीसरी बार ये फिर से दो रुपए चला गया। इतने तक रहता तो ठीक था, इस तीन रुपए पर को भी दोबारा गवर्नमेंट ने ले लिया। उड़ी बाबा, इतना टैक्स लेगी गवर्नमेंट, और टैक्स के ऊपर टैक्स, ये तो प्रॉब्लम थी थी, एक ही टैक्स गवर्नमेंट कई बार ले रही थी। देखो ना, एक ही दो रुपए, सेम अमाउंट ऑफ दो रुपए गवर्नमेंट यहां से भी ले रही है, उसके ऊपर दो रुपए के ऊपर टैक्स तो ले ही रही है, फिर दो रुपए दूसरी बार रिकवर किया उसने तीन रुपए में जो एडेड है, फिर चार रुपए में वो दो रुपए फिर से एडेड है। यहां तक भी प्रॉब्लम थी। एक और प्रॉब्लम आई कि जो इसने दो रुपए प्लस एक रुपए टैक्स दिया, तीन रुपए का टैक्स दिया था इसने, ये भी दोबारा टैक्स यहां पर देना पड़ा। मेरी बात समझ में आ रही है? नहीं? ये कितना है? ये कितना है? तीन रुपए है ना, इसमें दो रुपए शामिल है ना दोबारा वाला, और इसमें एक रुपए शामिल है ना? नहीं है, एक्स्ट्रा एक रुपए शामिल है ना, बीस पैसा और अस्सी पैसा। और उसी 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 अमाउंट को आप दोबारा यहां पर तीन रुपए पर तीस पैसा शामिल कर रहे हो या नहीं, बीस रुपए पर टैक्स ले रहे हो या नहीं, सात रुपए पर सत्तर पैसा, यानी दोबारा वो तीन रुपए और दो रुपए फिर से ऐड होता, तीन रुपए नहीं दो रुपए, सॉरी, ये दो रुपए और एक रुपए, ये एक रुपए, दो रुपए प्लस एक रुपए दोबारा ले रहे हो। जबकि होना क्या चाहिए था कि जितनी आप वैल्यू ऐड कर रहे हो केवल एक्स्ट्रा पैसा लो उतने से। जैसे मान लो कि हमने यहां पर बीस रुपए का सामान बनाया, उसको बेचा कितने में, कितने में बेचा? बाईस रुपए में, हाँ या ना? बीस पर गवर्नमेंट ने टैक्स ले लिया, ये नया वैल्यू एडेड है, ठीक है सर, ये वैल्यू एडेड है, इस पर टैक्स गवर्नमेंट को लेना चाहिए दो रुपए। इसने कितना टैक्स टोटल वैल्यू लिखा है, कितना टैक्स वैल्यू लिखा है? तीस रुपए। क्या उस तीस रुपए में ये बीस रुपए शामिल है? हाँ, तो गवर्नमेंट अब कितना इसमें वैल्यू एडेड मान लेगी? दस। बीस रुपए के ऊपर बी ने केवल दस रुपए की वैल्यू एडेड की है, तो गवर्नमेंट को केवल दस रुपए पर टैक्स लेना चाहिए। यहां पर गवर्नमेंट को पूरा बीस रुपए पर टैक्स लेना चाहिए और गवर्नमेंट को यहां पर दस रुपए पर टैक्स लेना चाहिए, हाँ या ना? अब यही वैल्यू आगे बढ़ करके कितनी हो गई? फोर्टी। और इसके पहले ये वैल्यू कितनी थी? यानी इसने कितनी वैल्यू ऐड की, इस पर टैक्स लेना चाहिए। गवर्नमेंट को टोटल मिलाकर इतना टैक्स लेना चाहिए था। गवर्नमेंट ने टोटल टैक्स कितना ले लिया, जरा ढंग से देखो तो गवर्नमेंट आपके सामने पता चल जाएगा कि गवर्नमेंट ने टोटल टैक्स कितना लिया। ये आ रहा है आपका नाइन, और लेना कितना चाहिए था? फोर। है ना लोचा?
अगर ये दस बार माल बिकेगा तो दस बार लोग अपना प्रॉफिट, दस बार पिछला वाला टैक्स और उस टैक्स के ऊपर टैक्स देते रह जाएंगे और सामान का दाम आसमान पर भाग जाएगा। गवर्नमेंट ने कहा ये दो प्रॉब्लम्स हैं, एक तो एक ही अमाउंट ऑफ टैक्स जितनी बार सिस्टम की लाइन में जुड़ रहा है, परचेस सेल में ऐड हो रहा है, उतनी बार सेम अमाउंट ऑफ टैक्स। दूसरा उस टैक्स के ऊपर का टैक्स। ये दो प्रॉब्लम थी जिनको दूर करना था and it was possible, it was very much possible to solve this matter only with the help of the value added tax system. किस सिस्टम के हिसाब से? वैट सिस्टम के हिसाब से। और वैट सिस्टम लाया गया। अब मैं इसी एग्जाम्पल को करके बताता हूं और आपको दिखेगा कि केवल जेब से कितना रुपया जाएगा टैक्स का, कितना जाएगा? चार रुपये। जरा एग्जाम्पल देखते हैं, इसी एग्जाम्पल को पिक करते हैं। ये है A B C and D. Cost कितनी थी सर? कॉस्ट थी सेवनटीन प्लस थ्री प्रॉफिट, ये हो गया ट्वेंटी, ये हो गया टैक्सेबल वैल्यू प्लस इसमें ले लेंगे GST या वैट आप ले लें टेन परसेंट, कितना आएगा? दो रुपये। टोटल कितना हो गया? ट्वेंटी टू। ठीक है, ये इनवॉइस वैल्यू हो गई। इसने कितने पर खरीदा सर? इसने न खरीदा ट्वेंटी प्लस टू रुपीज़ में। कितने में? प्लस टू को हम लिख देते हैं रेड कलर से। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। इसने कितना ऐड किया था, वैल्यू एडिशन कितना किया था? आठ रुपए किया था ना, देखो ना कितना ऐड किया था प्रॉफिट, आठ रुपए। टोटल वैल्यू कितनी हो गई, कितनी हो गई? समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? ये सन्नाटा है क्या? ये समझ में आया सबको? हाँ भाई, बीस रुपए प्लस दो रुपए, मैंने दोनों को अलग लिख दिया। पहली वाली लाइन जो थी ना ये बीस ट्वेंटी टू, ये मैंने यहाँ पर अलग अलग लिख दिया, ट्वेंटी प्लस टू अलग अलग लिख दिया और एट को रख दिया। ठीक है, अब GST कितना लग जाएगा? टेन परसेंट। कितना लग जाएगा? ये गवर्नमेंट को देगा दो रुपए। कितना कितना देगा? देगा ना। और ये गवर्नमेंट को कितना देगा?
ये जो रेड कलर है ना, ये दो रुपए का माइनस कर लेगा गवर्नमेंट को टैक्स देते। मेरी बात ढंग से समझेंगे। ये गवर्नमेंट को कितना देगा? केवल अस्सी पैसा। और ये गवर्नमेंट को कितना देगा? दो रुपए। बिल्कुल इत्मीनान से, कोई हड़बड़ी नहीं है। हाँ बोलिए बाबू, मनीष क्या बोल रहे थे? टोटल टैक्स लाइबिलिटी कितनी है? उसमें से आईटीसी ले लो, बचेगी कितनी? Net tax liability to government. दो रुपए का टोटल इसका टैक्स लाइबिलिटी था, उसने पूरा दो रुपए गवर्नमेंट को दे दिया। इसमें कोई दिक्कत किसी को? अच्छा, बी वाले का कितना टैक्स लाइबिलिटी आया टोटल? 280। इसने कहा कि जब मैंने आपसे सामान खरीदा था, बी ने कहा जब मैंने सामान खरीदा था तो उस पर हम दो रुपए तो टैक्स ऑलरेडी दे चुके हैं को, वो इसमें शामिल है, उसको माइनस करो। बात समझ में आई? अस्सी पैसा टोटल मिलाकर इसको कितना टैक्स देना है गवर्नमेंट को? अच्छा, अगर हम बात करें सी की, सी ने कितने में सामान खरीदा बता सकते हो? अब वो लिखेगा यहां पर 28 प्लस 2.8, टैक्स को अलग कर दिया। टैक्स को इसीलिए वैल्यू का हिस्सा नहीं ऐड कर रहा, अगर हमने 28 के साथ 2.8 को ऐड कर लिया तो उस पर भी हमें टैक्स देना पड़ जाएगा। मेरी बात समझ में आई? हम 2.8 को, को ऐड क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि हमें उस पर भी टैक्स देना पड़ जाएगा। भैया उसके टैक्स वाले फिगर को किनारे रखो, नहीं तो टैक्स के ऊपर टैक्स लग जाएगा। क्या लग जाएगा? टैक्स के ऊपर टैक्स लग जाएगा। अभी आएंगे उसकी भी टर्मिनोलॉजी बताएंगे। तो ये 2.8 टैक्स लग जाएगा, इसलिए इसको भैया किनारे कर लो, इसके ऊपर टैक्स नहीं लगाना है। ये हमारी फिगर है अट्ठाईस रुपए, वो फिगर है जो टैक्स को छोड़ दो। सर कैसे आई ये फिगर? जरा देखो, 17 प्लस 3, इसमें टैक्स शामिल नहीं था, बीस रुपए, बीस और आठ कितना हुआ टोटल? अट्ठाईस। देखो इसने लिखा कि आज तक जो भी सामान हमने खरीदा है उसमें से अगर टैक्स की फिगर हटा दो तो अट्ठाईस रुपए का सामान मैंने खरीदा है। हाँ या ना? अच्छा, इसने कितना ऐड किया था वैल्यू एडेड में? सी ने सात रुपए ऐड किया था, तो सेवन को ऐड कर लो यहां पर, तो ये हो जाएगा टोटल मिलाकर आपका थर्टी फाइव।
अच्छा जी, अब इसके ऊपर कितना टैक्स बनेगा सर? 3.5 बनेगा। ओके, तो इसके लिए टोटल वैल्यू कितनी हो गई? 38.5। सर समझ में आ गया, लेकिन इसको टैक्स कितना देना पड़ेगा? टोटल लायबिलिटी इसकी टैक्स की 3.5 है, लेकिन सामान खरीदते समय ऑलरेडी ये गवर्नमेंट को टैक्स दे चुका है, उसको वो माइनस कर लेगा। कितना? 2.8। अब इसको टैक्स कितने का देना है? केवल 70 पैसे का। कितना? मेरी बात समझ में आई सबको? नहीं? यानी हमें दो चीजें कम करनी है। पहला, टैक्स के ऊपर टैक्स, मल्टी लेवल का, एक तो मल्टी लेवल टैक्स जो कई बार सामान बिका और बार बार मैंने वो टैक्स दिया, और दूसरा जो हमारा टैक्स के ऊपर टैक्स बन रहा था वो। तो ये दो फिगर हमको हटानी थी और ये मेरा बनेगा क्या? वैट का सिस्टम। बोलो भाई, इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम है? चलिए, दूसरा है आपका टैक्स ऑन कमोडिटीज। ठीक है सर, ये मालूम है कमोडिटीज पर टैक्स लगता है, बर्डन शिफ्ट कर सकते हैं, no perception of the direct pinch. आपने सुबह से खाया पिया, क्या एक बार भी आपने सोचा कि आपने गवर्नमेंट को टैक्स दे दिया आज, और दिया तो कितना दिया, एक बार भी हिसाब किताब लगाया क्या? आप कॉपी खरीद करके आए होंगे घर पे, पेन खरीद करके आए होंगे, क्या आपने ये एक बार भी सोचा कि हमने टैक्स का पेमेंट किया है? नहीं। तो ये कहलाता है no perception of the direct pinch. Okay, inflationary, कितनी बड़ी बात है, सामान का दाम बढ़ेगा तो टैक्स अपने आप बढ़ जाएगा, सामान का दाम कम होगा तो टैक्स की फिगर अपने आप कम हो जाएगी। यानी ये महंगाई के हिसाब से, इन्फ्लेशन के हिसाब से, इन्फ्लेशन रेट के हिसाब से या वैल्यू फिगर की वैल्यू के हिसाब से इसमें प्लस और माइनस होता रहता है। इसीलिए गवर्नमेंट को इसमें फायदा भी है और घाटा भी है। वाइडर टैक्स बेस, अरे भाई जितने भी गुड्स हैं सब पर टैक्स लगाओ, जितनी भी सर्विसेज हैं सब पर टैक्स लगाओ। इसका मतलब ये हुआ कोई भी ऐसी चीज़ जिसको आप ट्रांजैक्शनल वे में आप मेजर कर सकते हैं, now all those things are now under the tax regime. Promote social welfare, क्या यूज होता है मैं बता रहा हूँ, रिग्रेसिव इन नेचर बता चुके। टैक्स गवर्नमेंट क्यों लेती है भाई? जो इतना फार्मर्स को दिया जा रहा है उनके Accounts में हर तीन महीने में दो हज़ार, या आपको गवर्नमेंट स्कूल्स में पढ़ाया जा रहा है एक रुपए की फीस के साथ, या हॉस्पिटल्स, अगर government hospital, civil hospital, medical colleges और एम्स की बात करें तो वो आपको बहुत ही नॉमिनल फीस में एक रुपये, दो रुपये, दस रुपये, सौ रुपये में आपका इलाज या पूरा का पूरा ट्रीटमेंट कर देते हैं, फ्री में मेडिसिन दी जाती है। गवर्नमेंट आपको रोड्स देती है, डैम्स देती है, ब्रिज देती है, इलेक्ट्रिसिटी की फैसिलिटीज़ देती है, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करती है, डेवलप करती है। There are so many other things जिनके, जिनसे आपकी लाइफ चलती है। तो ये एक तरह से सोशल वेलफेयर का ही काम होता है इससे। अब तो बात समझ में आई कि इस पैसे का यूज़ कहाँ होता है।
जी, कंसेप्ट ऑफ GST, वैट बता दिया, GST का बेस वही है वैट, कोई फर्क नहीं है। Continuous chain of tax credit, ये जो टैक्स क्रेडिट है ना, देखो ना चेन बनी हुई है, कोई तोड़ नहीं सकता बीच में। अगर ये चेन टूट गई तो बर्बादी हो जाएगी, पैसा बढ़ जाएगा। कैसे, वो हम लोग आगे देखेंगे। बर्बादी का मतलब यहाँ पर महंगा हो जाएगा सामान, यानी ये टैक्स की चेन बंधी हुई है, ए से बी को, बी से सी को, ये रिकॉर्ड पास ऑन होता रहता है। ए ने सामान बेचा, बी ने इनवॉइस लिया, बिल लिया, उसके बदले उसने आईटीसी ली। बी ने सामान सी को बेचा, सी क्लेम करेगा क्रेडिट की। ये जो रेड रेड मैंने लिखा है ना, इसका क्लेम ऐसे ही नहीं मिल जाएगा, ये वाला ऐसे ही नहीं मिल जाएगा, इसके लिए आपको पापड़ बेलने पड़ेंगे, यानी कि रिकॉर्ड मेंटेन करने पड़ेंगे। तो इसका फायदा गवर्नमेंट को ही मिलना है, आपको भी मिलना है कि मजबूरी में आप अपने रिकॉर्ड्स मेंटेन करेंगे, आप अपने प्रॉफिट और लॉस स्टेटस को पता कर पाएंगे। वैसे तो लापरवाही से काम होता है, अगर मजबूरी में आपको कोई काम करना पड़े कि yes we are needed to maintain the record because we are needed to take the credit of ITC, then at that time you were under uh, you were under uh, an obligation to maintain all the records and the books of the accounts. तो ये आपके ऊपर एक ऑब्लिगेशन का काम करता है और साथ-साथ आपको फायदा भी देता है, केवल आपको नहीं सोसाइटी को भी और गवर्नमेंट को भी फायदा देता है कि गवर्नमेंट अपना टैक्स कलेक्ट कर सकती है उस चेन को बांधे रख करके। Is it clear? <clears throat> Ji, last मैंने बता दिया बर्डन बॉन्ड बाय कंज्यूमर, और लास्ट है नो कास्केडिंग इफेक्ट। सर ये कास्केडिंग इफेक्ट क्या होता है, कोई बताएगा हमको कास्केडिंग इफेक्ट क्या होता है? ये कास्केडिंग इफेक्ट क्या होता है, कोई बताएगा? बहुत बढ़िया, मैंने अभी कहा ना आएगा थोड़ी देर में जी। इसी को कहते हैं टैक्स ऑन टैक्स, ये कहलाता है कास्केडिंग इफेक्ट, ये कहलाता है कास्केडिंग इफेक्ट। तो अब कोई कास्केडिंग इफेक्ट नहीं होगा, no cascading effect, no cascading effect. तो अब टैक्स के ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। ये एक सबसे बड़ा फायदा है वैट का या GST का। बेनिफिट्स क्या हैं GST के? चलिए GST के फायदे हैं। सबसे पहली बात तो टैक्स के ऊपर टैक्स नहीं लगेगा, बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन होगी, गवर्नमेंट को सारे लोग लगभग लगभग जिनके ऊपर ऑब्लिगेशन होगा वो अपनी बुक्स प्रेजेंट करेंगे और उनके हिसाब से टैक्स देंगे। गवर्नमेंट को भी पता चलेगा कि हमारी जीडीपी कितनी, अरे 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 सबसे बड़ी बात कि ब्लैक इकोनॉमी या जो एक पैरेलल इकोनॉमी चलती थी वाइट मनी के साथ ब्लैक मनी का सिस्टम चलता था, वो काफ़ी हद तक कम हो गया, क्योंकि अब हमको आईटीसी अवेल करनी है और आईटीसी हम तभी अवेल कर पाएंगे जब सामने वाले से जो माल मैंने खरीदा है उसका मेरे पास बिल रहेगा। और तो और सबसे बड़ी बात, डिजिटाइजेशन होने की वजह से अब हमें अपने लोकल एरिया के जो GST इंस्पेक्टर हैं या GST क्लर्क हैं या GST ऑफिसर्स हैं, कमिश्नर हैं, अब उनसे कोई कांटेक्ट करने की जरूरत नहीं है। हम अपने घर पे बैठे-बैठे अपने रिटर्न्स फाइल कर सकते हैं। फेसलेस रिटर्न्स हैं, फेसलेस असेसमेंट है, सारी चीज़ें ऑनलाइन होनी है। अब आपको कोई परेशान नहीं कर सकता। अब करप्शन का सिस्टम काफ़ी हद तक कम हो चुका है। मेरी बात समझ में आई? और पर्पस क्या था गवर्नमेंट का, ये सारी चीज़ें इतनी जल्दी लाने के पीछे पर्पस क्या था? मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को आगे ले जाना। तो यहाँ पर गवर्नमेंट के काफ़ी सारे फायदे हो गए और पब्लिक के भी। What not changed after GST, किन किन पर GST, मतलब GST आने के बाद किन चीज़ों में कोई फर्क नहीं आया। GST आने के बाद आपके अल्कोहलिक लिकर, ओ ओ दारू, अफीम, गांजा, उन पर कोई फर्क नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि उस पर आज भी स्टेट गवर्नमेंट का पूरा का पूरा राइट है। स्टेट गवर्नमेंट ने उसको अपने ग्रिप से निकाला नहीं, यानी लिकर, दारू। आपने देखा होगा कोरोना पीरियड में <clears throat> Delhi में या कहीं पर भी लिकर की शॉप खुल गई। स्टेट गवर्नमेंट अपने अपने हिसाब से शॉप खोल रही थी क्योंकि वो कमाने का एक अच्छा जरिया है उनका। गांजा हो गया, इंडियन हेम्प हो गया, अफीम वगैरह, ये नारकोटिक वगैरह के सामान, आपको मालूम ही है इस समय क्या चल रहा है। फिलहाल central excise duty continues to be levied on manufacture on tobacco, petroleum crude, diesel, petrol. आपने न्यूज में सुना होगा इस बार अगर GST की काउंसिल मीटिंग हुई तो उसमें भी अभी भी गवर्नमेंट ने यही कहा है, हम पेट्रोल और डीजल को GST के दायरे में लाना चाह रहे हैं। अरे लाते क्यों नहीं, क्यों नहीं ला रहे? क्योंकि जिस समय ये GST के दायरे में आ गया वहां पर स्टेट गवर्नमेंट को भी नुकसान होगा और सेंट्रल गवर्नमेंट को भी नुकसान होगा, उनके टैक्स अमाउंट्स कम हो जाएंगे। तो ना तो स्टेट गवर्नमेंट चाहती है हमारा GST के अंदर पेट्रोल या डीजल आए, ना सेंट्रल गवर्नमेंट चाहती है कि ना डीजल और पेट्रोल स्टेट, अ, GST के दायरे में आए, जिससे उसका दायरा कम हो जाए टैक्स का। गवर्नमेंट को इस समय पैसा चाहिए, तो पैसा चाहिए तो ये बहुत बड़ा वे है कमाने का, सोर्स ऑफ रेवेन्यू है, तो कोई अभी लूज नहीं करना चाहता उसको। टोबाको प्रोडक्ट हो गया, इस पर अभी भी सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी लग रही है। सर सेंट्रल एक्साइज भी दो तरह का, सेंट्रल गवर्नमेंट का और स्टेट गवर्नमेंट का। जी हाँ, सेंट्रल एक्साइज भी अभी भी जिंदा हूं मैं। क्या बोलता है, अरे आपके GST लाने से एक्साइज नहीं खत्म हुआ।
सर खत्म तो हो गया था, कॉमर्शियल टैक्स खत्म हो गया था, सीएसटी खत्म हो गया था, स्टेट वैट खत्म हो गए थे, अरे सेंट्रल एक्साइज भी खत्म हो गया, अरे सेंट्रल, अ, स्टेट एक्साइज भी खत्म हो गया, entertainment tax, different different tax खत्म हो गए। लेकिन हाँ, कुछ सामानों पर सेंट्रल एक्साइज अभी जिंदा है, जैसे कि tobacco, petroleum, crude oil, diesel, petrol, aviation fuel, natural gas, उन पर अभी भी सेंट्रल एक्साइज और स्टेट एक्साइज अभी भी बाकी है। State excise alcoholic liquor, opium, Indian hemp and narcotics items पर अभी भी बाकी है। यस और नो? जब GST आया ना तो सेंट्रल गवर्नमेंट क्या चाह रही थी? सेंट्रल गवर्नमेंट का ये पर्पस था कि GST आएगा एक अकेला इस शहर में, तो ये अकेला सेंट्रल लेवल का GST होगा और सारा कंट्रोल सेंट्रल गवर्नमेंट अपने हाथ में रखेगी। लेकिन क्या कोई स्टेट गवर्नमेंट अपनी सोर्स ऑफ रेवेन्यू को सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में ऐसे ही चले जाने देगा क्या? अरे बोलो ना। नहीं, नहीं, कोई सेंट्रल गवर्नमेंट, अरे कोई स्टेट गवर्नमेंट नहीं चाहेगी कि उसकी कमाई का जरिया अब सेंट्रल दूसरे के हाथ में आ जाए। हम ही कलेक्शन करें, हम ही काउंट करें और इसमें से सेंट्रल गवर्नमेंट का हिस्सा हम ही दें, हर कोई चाहेगा। ये कोई नहीं चाहेगा कि कल से सेंट्रल गवर्नमेंट कलेक्ट करे और उससे हम मांगने जाएं बार-बार अपना हिस्सा। तो यहाँ पर मजबूरी में खूब कोशिशें की गई कि एक सेंट्रल GST, केवल एक GST एक्ट बन जाए, केवल एक सिंपल GST एक्ट बन जाए पूरे इंडिया के लिए, वन नेशन वन टैक्स। लेकिन एक्चुअल में ये पॉसिबल नहीं हो पाया क्योंकि अभी भी इसके दो पार्ट हैं, एक सीजीएसटी और एक एसजीएसटी, ये दोनों आ गए। और ये एसजीएसटी केवल एक स्टेट नहीं है, जितने इंडिया में स्टेट्स हैं, जितने यूनियन टेरिटरीज हैं, उतने हमारे स्टेट GST हैं। हाँ, एक फ़ायदा हो गया, सब स्टेट्स के लिए एक कॉमन GST Law है, कॉमन GST Law है स्टेट के लिए। हाँ, उसमें हर एक स्टेट ने थोड़े बहुत परसेंटेज पेनाल्टी फाइन वगैरह इसको उसको हल्का फुल्का चेंज कर दिया है। अदरवाइज जो सेक्शन फोर यहाँ पर है वही सेक्शन फोर यहाँ पर है, वही सेक्शन फोर यहाँ पर है। तो पहले जो इतना डिस्ट्रैक्शन मैनर में था, मतलब पूरा तितर बितर था, जिसको हम कहते हैं, the thing was in the mess, पूरा बिखरा हुआ था जीएस, वैट सिस्टम, उसको निकाल करके हाँ एटलीस्ट उनको एक Law बनाया गया पूरे स्टेट्स के लिए। जो सेक्शन वन यहाँ का बोलेगा वही सेक्शन वन वहाँ बोलेगा, जो ट्वेंटी यहाँ बोलेगा वही ट्वेंटी दूसरे स्टेट में बोलेगा, थोड़े माइन्यूट चेंज के साथ। अगर पॉसिबल हुआ तो उसको एक कॉमन रखने की कोशिश की जाती है। सेंट्रल गवर्नमेंट एक ही है सेंट्रल गवर्नमेंट का, ठीक है ना, इसीलिए इसको कहा जाता है ड्यूअल GST. क्या कहा जाता है? Dual GST. क्या कहा जाता है? Dual GST. ये है आपका ड्यूअल GST.
<clears throat> अच्छा सर, कैसे काम करता है जरा बताइए। होता क्या है, जब हम मान लीजिए महाराष्ट्र से, महाराष्ट्र में ही परचेज, ये आपका सेलर है और ये आपका बायर है। सिंपल तरीके से अभी मैं बता रहा हूँ, अगर दोनों सेम स्टेट के हैं तो वहाँ पर आपका लगेगा, इसको कहा जाएगा इंट्रा स्टेट। क्या कहा जाएगा? Intra state transactions. और जब इंट्रा स्टेट ट्रांजैक्शन होता है ना, वहाँ पर आपका सीजीएसटी प्लस एसजीएसटी होगा। स्टेट गवर्नमेंट कहेगी ये मेरे हक में आएगा, तो ठीक है भैया, हम लोग दोनों अपना अपना कानून लगा देते हैं, क्योंकि उस स्टेट में सेंट्रल गवर्नमेंट का भी हिस्सा है और स्टेट गवर्नमेंट का भी हिस्सा है, तो दोनों को सीजीएसटी एसजीएसटी लगेगा, दोनों लगेगा। अच्छा, अगर मैं कहूँ कि महाराष्ट्र से गुजरात में इसका ट्रांजैक्शन हो रहा है, बायर यहाँ, सेलर यहाँ पर है और बायर इस स्टेट में है, तो ये कहलाएगा इंटर स्टेट ट्रांजैक्शन। कौन सा ट्रांजैक्शन? Inter state transaction. और जब इंटर स्टेट ट्रांजैक्शन की बात आएगी तो दोनों स्टेट चीखने और चिल्लाने लगेंगे, ये मेरा हक है, ये मेरा हक है। तो वहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट ने गेम कर लिया, गवर्नमेंट ने कहा कि ठीक है, ये आईजीएसटी का मैटर है, integrated goods and services tax. कौन सा? हाँ, अब सेंट्रल गवर्नमेंट वसूलेगी, तुम दोनों मत लड़ो, अब हम सेंट्रल गवर्नमेंट ले लेगी टैक्स और उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट को देगी। लेकिन जब बात आती है सेम स्टेट की, सेम स्टेट से माल खरीदा और बेचा गया है, तो वहाँ पर सीजीएसटी और एसजीएसटी दोनों एप्लीकेबल होंगे। जब वो इंटर स्टेट की बात होती है तो वहाँ आईजीएसटी लगता है। इसका नाम है central goods and services tax और state goods and services tax और integrated goods and services tax. ये हैं आपके टैक्स के नाम। इसके अलावा अगर मैं कहूं, जैसा आपने देखा है स्टेट दो तरह के होते हैं। Delhi में लड़ाई हो रही है, केजरीवाल साहब कहते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट हमको काम नहीं करने दे रही, काम नहीं करने दे रही, काम नहीं करने दे रही। क्यों? क्योंकि वहाँ एलजी बैठे हुए हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर बैठे हुए, यही ना? अरे बोलो ना, कौन बैठा हुआ है? एलजी साहब बैठे हुए हैं। कौन बैठा हुआ है? हाँ जी, तो अगर एलजी साहब बैठे हैं तो उस स्टेट पे, जिस स्टेट में एलजी साहब बैठते हैं उसको हम लोग कहते हैं यूटीजीएसटी। क्या बोलते हैं? यूनियन टेरिटरी। उसको क्या बोलते हैं? जैसे जम्मू एंड कश्मीर में अब कौन है? यूनियन टेरिटरी है, तो एलजी साहब हैं। लद्दाख में कौन है? यूनियन टेरिटरी है। तो यूनियन टेरिटरी दो तरह की होती है, वो भी आपको देखना है। एक जिसका अपना लेजिस्लेचर होता है, एक वो जिसका अपना लेजिस्लेचर नहीं होता। एक वो जिसका अपना लेजिस्लेचर होता है, विधान होता है, विधानसभा होती है, जैसे केजरीवाल की पूरी विधानसभा है, है कि नहीं है? विधायक है ना उनके पास, एमएलएज है ना सारे के सारे। ये कहलाता है कि एक तरह से लेजिस्लेचर है Delhi का, लेकिन वहाँ कंट्रोल यूनियन टेरिटरी यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट का भी है। किसका है वहाँ कंट्रोल? सेंट्रल गवर्नमेंट का भी और स्टेट गवर्नमेंट दोनों है वहाँ पर। लेकिन अगर हम लद्दाख की बात करें, this is purely a union territory without having a legislature. Jammu and Kashmir का अपना लेजिस्लेचर है, इसलिए वहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट आएगी, आज नहीं तो कल आएगी, उसका अपना विधानसभा होगा, एमएलएज होंगे और साथ ही साथ एलजी भी काम करेंगे। मेरी बात समझ में आ रही है Delhi की तरह जी? तो उसको हम लोग कहते हैं यूटीजीएसटी। क्या? यूटीजीएसटी, यूनियन टेरिटरीज। तो उसके लिए बनाए गए, जहां पर लेजिस्लेचर है, Delhi हो गया तो उसके लिए बनाए गए यूटीजीएसटी। जी जरा देखिए, Union Territories Goods and Services Tax, Central Goods and Services Tax, State Goods and Services Tax, ये आपके, अच्छा आईजीएसटी नहीं लिखा है मैंने, ये ITGST, Integrated Goods and Services Tax, इतने आपको ध्यान देने हैं। तो अब अगर मैं बात करूं Delhi की या लद्दाख की या जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख की, जिसको आप ध्यान देते हैं, खैर इस पर अलग से पूरा टॉपिक चलेगा। कहता है Union Territories and Goods and Service Tax levied and collected by union territories, जहां पर कोई लेजिस्लेचर नहीं है वहां यूटीजीएसटी लगेगा। अरे जहां लेजिस्लेचर है वहां तो कोई दिक्कत ही नहीं है। जहां लेजिस्लेचर है, एक कानून बना हुआ है, जहां पर एमएलएज है, यूपी में भी एमएलएज है, एमपी में भी एमएलएज है, Delhi में भी एमएलएज है, तो भैया नॉर्मल एसजीएसटी। लेकिन जहां अपना लेजिस्लेचर नहीं है वहां क्या लगेगा? यूटीजीएसटी। वहां क्या लगेगा जी? बात समझ में आई?
फिलहाल ये चीज़ें मैंने थोड़ी बहुत बता दी हैं, आएंगी चीज़ें बहुत डिटेल में। लेजिस्लेटिव फ्रेम, लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क है, ये अभी आएगा, ये अलग चैप्टर में हम आपको डिस्कस करेंगे, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आज हमको केवल GST का इंट्रोडक्शन पार्ट पूरा ख़त्म करना है, ढंग से सुने। GST का कॉमन पोर्टल अभी आप चाहें तो आप विजिट करते हैं W W dot G S T dot G O V dot in. यहाँ आप चाहें आप अपनी रिटर्न्स फाइल कर सकते हैं, आप अपना रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं, आप अपने प्रोडक्ट्स को ऐड ऑन करना चाहते हैं, नए एच एस एन को लाना चाहते हैं, पुराने को हटाना चाहते हैं, बिजनेस को शिफ्ट करना चाहते हैं, नए बिजनेस को ऐड करना चाहते हैं, एक नए बिजनेस को उसी GST नंबर पर, मतलब कुछ भी करना हो अपने बिजनेस से related, it is of no use to have any physical presence of yours to the GST officials. You can do all these things only in this portal, जिसको हम लोग कहते हैं GST portal, www.gst.gov.in, that's it. ये website है जो पूरा का पूरा आपको सपोर्ट करती है। जैसे आप CA इंस्टीट्यूट पे रजिस्टर्ड हैं, जब भी आपको कोई दिक्कत होती है, फॉर्म वगैरह भरने होते हैं, आप अपने आईसीआई की website पर जाते हैं। CS स्टूडेंट है तो आईसीएसआई, अगर CMA, उसी तरह यहाँ पर अगर आप जाते हैं तो आपको GST से सारी चीज़ें रिलेटेड मिल जाएंगी। अच्छा जी, इस पोर्टल पे अगर आप चाहें एक CA की हैसियत से या GST practitioner या एडवोकेट्स की हैसियत से, अभी आपने देखा होगा Income Tax का नया पोर्टल आया है, उसमें सीएज के लिए कहा गया है कि अगर कोई क्लाइंट अपने CA को क्या-क्या वर्क असाइन करना चाहता है वो उसी पोर्टल से कर सकता है। अच्छी बात है। अगर कोई क्लाइंट अपने CA को हटाना चाहता है तो उसी पोर्टल से हटाएगा, नए CA को अपॉइंट कर देगा वहीं से, मतलब उसको काम असाइन कर देगा और साथ ही साथ रीज़न भी लिखेगा उस CA को हटाने का। सोचिए ये सब चीज़ें अब ऑनलाइन हो रही हैं, सारी की सारी, आधी टेंशन तो ख़त्म। हाँ, कई लोगों को इससे दिक्कत भी है तो कुछ फ़ायदे भी हैं। The portal is one single common portal for all GST related services. जो काम करना है आपको GST से related, you can go with this portal. बताएंगे, आएगा प्रैक्टिकल चीज़ें दिखाएंगे आपको। अच्छा जी, ई वे बिल का आएगा चैप्टर तो उस समय हम डिस्कस करेंगे, अभी कोई मतलब नहीं है। अच्छा, आपको, अ, ये जीएसपी, एएसपी ये सब चीज़ें मालूम है कि नहीं? चलिए, आप, अ, अपने शहर में अगर घूमते होंगे तो कहीं देखेंगे GST सुविधा केंद्र, यस और नो? ये यही है GST सुविधा provide. GSTN has selected certain IT information technology enabled service services and financial technology company, सारी कंपनियों को नहीं, कुछ कंपनियों के साथ इन लोगों ने टाई अप्स कर लिए हैं टू बी कॉल्ड GST सुविधा प्रोवाइडर। ये जीएसपीज होते हैं। क्या होते हैं?
जीएसपीज होते हैं जो आपके मोहल्ले में है, they are not the GSPs, they are the केंद्र। वो उस जीएसपी का एक छोटा सा हिस्सा होते हैं। वो जो जीएसपी है वो मेन है। जैसे आपने देखा होगा एक स्टॉक ब्रोकर होता है और उसके हर जगह सब ब्रोकर होते हैं, हर एक शहर में दो दो तीन तीन जगह स्टॉक ब्रोकर मिल जाते हैं। तो वो कंपनियों की फ्रेंचाइजी होती है, वो सब ब्रोकर की तरह काम करते हैं, लेकिन ब्रोकर एक मेन अपनी जगह बैठा होता है। इसी तरह जीएसपी जो मेन ब्रोकर है वो एक जगह बैठा हुआ है, उसके पास सारा का सारा सिस्टम है, वो गवर्नमेंट की वेबसाइट को एक्सेस करने का पूरा उनके पास पावर किस तरह से होता है वो पूरा एग्रीमेंट के तहत होता है। फिलहाल जीएसपी डेवलप एप्लीकेशन, ये जो GST, GST सर्विस सुविधा प्रोवाइडर है ये अपने एप्लीकेशंस बनाते हैं। आपने देखा होगा कॉम्प्यूटेक से आप जाए ना, GST वहां से दाखिल कर सकते हैं। अच्छा एक और है, अच्छा एक और है, कई अलग-अलग कंपनियों के GST के ओपन है, आप वहां पर जाएं। आप इस पोर्टल पे ना जाएं, किस पोर्टल पे, W W dot G S T dot G O V dot in पर ना जाएं, आप दूसरे पोर्टल पे जाएं, वहां से अपने GST को एक्सेस कर सकते हैं, वहां से रिटर्न्स भर सकते हैं, वहां से सारी चीजें फिल्टर कर सकते हैं। और वो सारा का सारा जो पूलिंग होता है डेटा, उनको एक्सेस करने का पावर मिलता है इस वेबसाइट से। अब बताओ, एक प्राइवेट बंदे की वेबसाइट है, कंपनी की वेबसाइट है, उसको पावर दिया होगा गवर्नमेंट ने कि हमारे इस GST के डेटा को आप एक्सेस कर सकते हैं ताकि आप अपने क्लाइंट्स को बेटर फैसिलिटेट कर सकें अपने सॉफ्टवेयर से। तो क्या ये गवर्नमेंट को भी तो फायदा है? हाँ या ना? तो ये जीएसपीज कहलाते हैं, GST सुविधा provider. GSP develop application to be used by a tax payer by interacting with the GST network. They facilitate the taxpayer in uploading invoice, filing returns, act as single stop shop for GST related services. They customize product that address the need of the different segment of users. भाई आप अगर, अ, टैली ले आते हैं तो कई लोग टैली पसंद करते हैं, कई लोग बिजी पसंद करते हैं, कई लोग कुछ दूसरा सॉफ्टवेयर पसंद करते हैं। अपने अपने बिजनेस के हिसाब से उनको अपने अपने सॉफ्टवेयर चाहिए। यस और नो? तो यहाँ पर भी कई कंपनियां उसी डेटा को पूल करती है और अपने अपने हिसाब से उनको चेंज कर, डेटा चेंज नहीं कर सकती, हाँ अपने हिसाब से उस एप्लीकेशन के इंटरफेस को चेंज करते अपने यूजर बेस के हिसाब से या यूजर इंटरफेस के हिसाब से उनको दे देती है ताकि वो लोग उनके कस्टमर यूज कर सकें। ASP will focus on taking taxpayer raw data on sales and purchase and converting into the GST returns. These GST returns will then be filed on behalf of the filer with GST and via, via the GSP. GSP may take the help of application service provider who act as a link between taxpayer and GSP. जो टैक्स पेयर है और जीएसपी है, दोनों के बीच में एक लिंक होता है जिसको हम कहते हैं ASP, application service provider. Yes और नो? That's it. ये आपको दिमाग में याद रखनी थी चीज़ें जो एक बेसिक GST में काम आती है। सर एक बात बताइए, Introduction is over, introduction में कुछ भी नहीं बचा, जितनी चीज़ें इंट्रोडक्शन में मुझे बतानी थी मैंने डन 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 कर दी। अब मैं आपके सामने एक दो इंपॉर्टेंट चीज़ बताने जा रहा हूँ कि जो नेक्स्ट सेशन हमारा चलने वाला है वो स्कोप ऑफ सप्लाई चलेगा। और मैं अभी से बता दे रहा हूँ कि अगर आज का क्लास आपको बोर लगा है, लगा है ना? अच्छा नहीं लगा, अच्छा तो इतना याद रखिएगा, आने वाले चार से पाँच लेक्चर इतना बोर करेंगे आपको कि आपका मन करेगा, मैं क्लियरली बता दे रहा हूँ, आपका मन करेगा सर छोड़ दीजिए, आ, बहुत हो गया, बहुत बोर कर रहा है ये चैप्टर। लेकिन बिलीव मी, अगर उन चैप्टर्स को आप ढंग से नहीं पढ़ेंगे, this is your basic, this is your funda foundation, ये आपकी पूरी फाउंडेशन को मजबूत करेगा, आपके GST को आपके ग्रिप में लाने में। वो चार से पाँच लेक्चर बहुत बोर करते हैं, मैं बिलीव मानिए बहुत बोर करेंगे। मैं मुझे पढ़ाते समय मुझे नहीं बोर लगेगा, लेकिन हो सकता है आपको सुनने में बोर लगे, लेकिन यस उसमें आपको थोड़ा पेशेंस रखना है। एक बार अगर वो आपके चार टॉपिक, चार लेक्चर या पांच लेक्चर्स निकल गए, शेड्यूल वन, शेड्यूल टू, शेड्यूल थ्री और सेक्शन सेवन, बस ये चीज़ें अगर निकल गई तो समझ लीजिए उसके बाद GST एक गेम हो जाएगा। कोई ज़्यादा टफनेस नहीं है, बहुत आसान सब्जेक्ट है। उसके बाद बिल्कुल मक्खन की तरह ये सब्जेक्ट चलता चला जाएगा। लेकिन आपको केवल दिक्कत आनी है, चूँकि शुरू का स्टेज होता है, हम चाहे तो इसको बहुत जल्दी से पढ़ा करके स्किप कर सकते हैं, लेकिन हम ऐसा करेंगे नहीं। वो पांच सेशन हम इत्मीनान से लेंगे, कोई हड़बड़ी नहीं करेंगे। जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स आती हैं, जब भी आपको कोई दिक्कत आती है GST में, कोई पूछता है तो आप किताब पलटने लगते हैं, it is of no use to turn over the pages. आप, आप अपने अगर कंसेप्ट को क्लियर कर लेंगे तो आपको पेजेस बार-बार पलटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, केवल ये पांच लेक्चर्स के बाद। लेकिन हाँ, बोर होंगे, मैं अभी से आपको बता दे रहा हूँ क्लियरली। कोई दिक्कत हो तो पूछें आप, पक्का। स्क्रीनशॉट या इसका पीडीएफ शेयर कर दें, बस एक मिनट होल्ड करिए। पीडीएफ मैंने शेयर कर दिया है और स्क्रीनशॉट आपको लेना हो आप ले लें। ठीक, <clears throat> तो कहने का मतलब ये है कि अब नेक्स्ट सेशन से ये फर्स्ट चैप्टर इज ओवर। हम इसको चाहते तो फर्स्ट चैप्टर के साथ मैच करके पढ़ाते, लेकिन इसको इंट्रोडक्शन बिल्कुल अलग पार्ट है। इससे आपको बेसिक चीज़ें समझ में आई होंगी कि हमको अब पढ़ना क्या है, ठीक है ना। अच्छा, एक चीज़ याद रखेंगे, आगे हम जितने भी सेक्शंस बताएंगे, पढ़ाएंगे, वो बेसिकली सारा का सारा क्या होगा, that would be your CGST। कभी भी हम कोई भी सेक्शन अगर कोट करेंगे, it means I am just quoting CGST। जब तक मैं स्पेसिफिकली ये ना बोल दूं कि ये SGST है या ये IGST है, जब तक मैं ना बोलूं तब तक आप उसको क्या मानेंगे? यानी हमेशा जब भी हम कुछ कोट करेंगे सेक्शंस, तो वो हमारे सेक्शंस कोट होंगे CGST से। अच्छा, अब बात आती है रूल्स की। जब भी हम बात करेंगे रूल्स की तो वो होंगे CGST के, जब तक मैं स्पेसिफिकली ना बोल दूं कि ये रूल्स हैं हमारे SGST या IGST के। अच्छा, इसके अलावा हम लोग यहाँ पढ़ने जा रहे हैं GST एक्ट। क्या पढ़ने जा रहे हैं ना, थोड़ा चेंज करें, हम लोग पढ़ने जा रहे हैं GST laws. Father in law, mother in law, है कि नहीं, they are in laws. लेकिन यहाँ पर हम लोग पढ़ने जा रहे हैं GST लॉज। क्या है ये GST लॉज? GST लॉ में कवर होता है आपका GST एक्ट, चाहे वो CGST एक्ट हो, चाहे SGST एक्ट हो, IGST एक्ट हो, UTGST एक्ट हो या कंपनसेशन एक्ट हो। दूसरा होता है आपका GST रूल्स। एक्ट बताता है व्हाट टू डू, एक्ट बताता है आपको व्हाट टू डू, और, और रूल्स बताता है हाउ टू डू, कैसे करना है वो बताता है रूल्स। क्या करना है वो एक्ट बताता है, क्या करना है एक्ट बताता है, क्या कैसे करना है वो रूल्स बताता है। इसके अलावा आपको बीच-बीच में आने वाले जो नोटिफिकेशंस होते हैं, गवर्नमेंट बीच-बीच में नोटिफिकेशंस रिलीज करती है, हमको वो भी देखना है। कोई अमेंडमेंट होगा वो नोटिफिकेशन के थ्रू ही आएगा नॉर्मली, कोई सर्कुलर होगा वो देखना होता है। सर सर्कुलर्स और नोटिफिकेशंस में फ़र्क क्या होते हैं? ये चेंजेस को बताता है, अगर कोई चेंज हुआ तो उसको बताएगा। और सर्कुलर होता है ये ऑफिशियल होते हैं, ये पब्लिक नहीं होते, मीन्स आप पब्लिक के लिए नहीं होते, ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंट होता है कि एक, एक ऑफिस का हायर अथॉरिटी अपने, अ, जो लोअर अथॉरिटी होती है उसको एक लेटर लिखता है कि भाई आने वाले समय में ना ये काम ना इस तरह से निपटाना, इसको हम कहते हैं सर्कुलर। इस काम को ऐसे करना, इसको हम कहते हैं सर्कुलर। यस और नो?
अच्छा, इसके बाद होते हैं कुछ एक्सप्लेनेशंस। जब आप Law पढ़ेंगे तो एक्ट या रूल्स पढ़ेंगे तो बीच बीच में एक्सप्लेनेशन आएंगे कि आपको ये चीज़ ऐसे समझनी है। तो बेसिकली हमको सबसे लास्ट में पढ़ना है केस लॉज, जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने डिसीजंस या अथॉरिटी ने डिसीजंस दिए हुए हैं। ये पूरा मिला करके बनता है Law. और आप अगर ये सोचते हैं केवल हमको GST एक्ट पढ़ना है ना, आपको रूल्स भी पढ़ने हैं, आपको नोटिफिकेशन, सर्कुलर्स, एक्सप्लेनेशन और केस लॉज भी देखने हैं। तो ये सब मिला करके आपको पढ़ना है, जिसको हम लोग कहते हैं GST laws. Is it clear? अब कोई दिक्कत है किसी को? टाटा बोले। First chapter is over, next session से हम लोग सेकंड चैप्टर अपने scope and scope and supply के बारे में पढ़ेंगे। थैंक यू बच्चों।